आज की इस वीडियो में को बताने वाला हो आपका bank account किसी वीडियो में हो तो आप उसका bank balance कैसे चेक कर सकते हैं किसी वीडियो में जानेंगे बस आपसे यह request दोस्तों कैसे चेक करना आज की इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को क्या करना पूरी की पूरी watch करना है तभ से पहले आपको क्या करना प्ले स्टोर एप को ओपेन किया अब आपको यहां पर एक डाउनलोड कर लेना मनी व्यू मनी मनेजर देन आपको इसको इसको इस्टॉल कर लेंगे आपके सामने कुछ इस परकार का देख सेकते 26 MB का साफ्ट्वियर है आप 4.5 की रेटिंग मिल जाती है यहां पर इस्टॉलेशन हो रहा है मनी मनेजर देख सकते हैं मनी मनेजर देन आपको क्या कर लेना ओपन और 12 वार्भा सन प्रक्रिक करेंगे देन आपको इस पर टिक कर लेना I agree वाले आप्शन पर किलिक करना पसे लेंगुज में करना चाहते है je Folie कर पूझे़ने सुछा हूं फे जिन ऐहाँआपको इस चोटा मोटा एकौंट बना लेने से पहले से एकौंट यहाँपे बना ले चलिए निकल अंक्रिटिंग् देन आपको continue की option पर click कर लेना है देख सकते हैं यहाँ पर get and in stand loan money your manage your money देन आप इस पर click करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर manage your money आपका पूरा यहाँ पर account detail दिखाई दे रहा देन आपको open करेंगे open करने बाद आपके सामने कुछ इस परकार का इंटरफेस आएगा देन आपक OTP and SMS के माध्यम से OTP send होगा वो OTP डाल करके यहाँ पर verify कर लेना चलिए OTP आ चुका है आप देख सकते हैं चलिए OTP डालेंगे OTP डालने बाद हम यहाँ पर verify कर लेंगे verify यहाँ पर verify हो चुका जैसे verify हो जाएगा उसके बाद आप देख सकते हैं अब आपको एक option यहाँ प जाता है account का, simple से account वाले option पे click करेंगे, उसके बाद देख सकते हैं, यहाँ पे credit card, valid, loan, बहुत सारे हैं, तो आपको buying account वाले option पे click करना, देन आपको इसी वाले option पे click कर लेना, उसके बाद देख सकते हैं, यहाँ पे कितना transaction आपने किया, वो सारी detail दिखाई दे रही है, then यह यहाँ पे हम back करेंगे, back करने बाद देख सकते हैं, यहाँ पे current total balance, then प्लस वाले account पे click करेंगे, ठीक, यहाँ पर देख सकते हैं, इस वाले account पे click करेंगे, यहाँ पे click करते हैं, देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारी bank के हैं, हमें जिस भी bank का हमें balance चेक करना है, जिसे म दिखाई देने लगेगा अगर में इसमें इलहाबाद में डालना तो इलहाबाद बैंक क्लिक करेंगे अकॉंट नंबर डालेंगे आपका यहां पर बैलेंस दिखाई देरा देख सकते हमारा का एक्सिस बैंक का बास focus कर सकते हैं अषा करता दोस्तों यह अगर वीडियो पसंद आई तो या जन HTML को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा